दोस्तों, अगर आप अभी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब आपके पास में एक मोबाइल फ़ोन है जिसके अंदर इंटरनेट अवेलेबल है। इस इंटरनेट के थ्रू आप मोबाइल में ऑनलाइन वीडियो देखते हैं, जैसे आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं। आप लोगों को text करते हैं, voice मैसेज करते हैं या फिर voice कॉल करते हैं, वीडियो कॉल करते हैं, दुनिया भर के स्पोर्ट्स को देखते हैं, दुनिया भर में होने वाली घटनाओं को देखते हैं, उन पर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं और एंटरटेनमेंट की तमाम चीज़ों का ऑनलाइन उपयोग करते हैं। अगर आप ये सभी काम करते हैं, इसका मतलब आप social media का भरपूर उपयोग करते हैं। आइए दोस्तों, आज हम ऐसे ही कुछ डेली यूज में आने वाली एप्लीकेशंस या सोशल नेटवर्क सर्विसेज के बारे में बात करते हैं। YouTube एक American online video sharing platform है जिसका हेडक्वार्टर सैन ब्रूनो कैलिफोर्निया में है। YouTube को तीन फॉर्मर पेपल एम्प्लॉइज जिनका नाम हार्ले, स्टीव और जावेद करीम था, ने बनाया था। YouTube की सर्विसेज फरवरी 2005 में शुरू हुई थी। YouTube को ठीक एक साल बाद में ही गूगल ने नवंबर 2006 में तकरीबन 1.65 बिलियन यूएस डॉलर में खरीद लिया था, जो कि गूगल के लिए यकीनन एक अच्छा सौदा साबित हुआ, क्योंकि आज की तारीख में YouTube कई बिलियन यूएस डॉलर की प्रॉपर्टी है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, YouTube गूगल का ही एक प्रोडक्ट है जिसके कई सारे पार्ट हैं, जैसे YouTube Go, YouTube Kid, YouTube Music, YouTube Studio, YouTube TV, YouTube Original और YouTube प्रीमियम। ये सभी YouTube के ही प्रोडक्ट्स हैं। अगर आंकड़ों की बात करें तो social media की दुनिया का हर तीन में से कम से कम एक व्यक्ति YouTube का इस्तेमाल करता ही है। YouTube दुनिया की कई भाषाओं में और कई देशों के वीडियो का असीमित भंडार है। Facebook एक अमेरिकन social media और टेक्नोलॉजी की कंपनी है जो बेसिकली मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में एस्टेब्लिश्ड है। इस कंपनी की खोज मार्क जुकरबर्ग ने की थी और उनके कुछ साथियों ने की थी जो हार्वर्ड कॉलेज के स्टूडेंट्स थे। Facebook के लोगों में नीले कलर को प्रेफरेंस दी गई है क्योंकि Facebook के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग को लाल और हरे रंग में पहचान करने में दिक्कतें आती थी, इसलिए उन्होंने आसानी से पहचाने जाने वाला नीले रंग को चुना। Facebook की स्थापना 4 फरवरी 2004 में की गई थी। व्हाट्सएप या व्हाट्सएप मैसेंजर, यह भी एक American freeware cross platform messaging and voice over IP services है। इसके राइट्स भी अभी Facebook के पास में ही हैं। इस सर्विसेज में यूजर text मैसेज सेंड कर सकता है, voice मैसेज सेंड कर सकता है, voice और वीडियो कॉल कर सकता है, मैसेज भेज सकता है, document के थ्रू, इमेज के थ्रू अपनी लोकेशन सेंड कर सकता है और भी बहुत कुछ कर सकता है। व्हाट्सएप की इनिशियल रिलीज डेट 3 मई 2009 थी। व्हाट्सएप के ओरिजिनल ऑथर्स में ब्रायन एक्टॉन और जैन कॉम का नाम आता है। Instagram, यह एक American photo and video sharing social network services है। Instagram शब्द का प्रयोग दो शब्दों को मिला के किया गया है। पहला इंस्टेंट कैमरा, दूसरा telegram. आज के टाइम में instagram को Facebook द्वारा खरीद लिया गया है। instagram को क्रिएट करने का श्रेय केविन और माइक के पास में है। instagram को सर्वप्रथम उपयोग के लिए इंटरनेट पर 6 अक्टूबर 2010 को डाला गया था। twitter. twitter एक अमेरिकन माइक्रो ब्लॉगिंग और सोशल नेटवर्क सर्विसेज है। इसके क्रिएटर मुख्य रूप से Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone और इवान विलियम हैं। इसमें से जैक डोर्सी इसके सीईओ हैं। twitter को सर्वप्रथम 21 मार्च 2006 को बनाया गया था और इसको उपयोग 15 जुलाई 2006 से करना शुरू किया गया था। twitter के लोगो में एक बर्ड का इस्तेमाल किया गया है। इस बर्ड को लैरी नाम से भी जानते हैं। twitter के उपयोग के प्रारंभिक दिनों में इसे फ्रेंड्स टालकर भी बोलते थे। इस सर्विसेज में जब भी यूजर कोई पोस्ट करता है या कोई मैसेज करता है तो उसे ट्वीट कहा जाता है। दोस्तों, social media में ज्यादातर अमेरिका देश का ही दबदबा है, परंतु एक ऐसी भी सोशल नेटवर्क सर्विस है जिसने दुनिया में अपनी पहचान बनाई है। उसका नाम है tik tok. tik tok एक Chinese video sharing social network services है। यह एक बिंजिंग बेस्ड कंपनी है जिसका संचालन बाइट डांस के द्वारा होता है। tik tok की शुरुआत सन 2012 में हुई थी और इसे जियांग वीमिंग ने सबसे पहले क्रिएट किया था। tik tok एक ऐप है, ना कि वेबसाइट, जिसमें एक मिनट की वीडियो डाल सकते हैं। इन वीडियो में मुख्य रूप से डांस, कॉमेडी, पर्सनल टैलेंट और लिपसिंग है। इसके अलावा tik tok में चैटिंग की भी पॉसिबिलिटीज है। tik tok ऐप में तकरीबन 40 भाषाओं में वीडियो बनाने के विकल्प हैं। YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, WhatsApp और Facebook, इन सभी प्रमुख सोशल मीडिया कंपनीज के अलावा भी कुछ अन्य कंपनी भी अस्तित्व में हैं, जैसे telegram, viber, imo, Skype, wechat, snapchat इत्यादि। ये सभी सोशल मीडिया कंपनी एक बहुत बड़े सोशल मीडिया ग्रुप का निर्माण करती है, जिसने पूरी दुनिया को अपने कब्जे में ले लिया है और हर आदमी सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए इन्हीं सोशल नेटवर्क कंपनीज का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करता है। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।